60 सेकंड में जानेंगे Windows 11 में किसी ऐप को Uninstall कैसे करते हैं। तो उसके लिए डेस्कटॉप पर किसी भी ब्लैंक एरिया पर कर्सर ले जाकर के राइट क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको पर्सनलाइज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो पर्सनलाइजेशन का ये देखिए पेज यहाँ पर ओपन हो गया। लेफ्ट हैंड साइड में देखिए यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए इंस्टॉल्ड ऐप का ऑप्शन आपको मिलता है। अब इसके ठीक सामने ये देखिए एक एरो दिख रहा है आपको, ठीक है, ये देखिए, इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो जो भी ऐप इस सिस्टम में इंस्टॉल होंगे सबकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। अब किसी भी ऐप को मान लीजिए कि थ्री डी व्यूअर को हमें Uninstall करना है, तो यहाँ पर देखिए थ्री डॉट आपको दिख रहा है इसके सामने, ठीक है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से Uninstall पे क्लिक करते ही ये ऐप Uninstall हो जाएगा।